जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my JAAN पर स्वागत है। दोस्तों, आप सब जानते हैं अब साउथ चाइना सी एरिया में ताइवान और चीन के बीच विवाद काफ़ी बढ़ता जा रहा है। चीन लगातार अपने फाइटर जेट को ताइवान के एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जोन के अंदर भेज रहा है और वो एक तरीके से चुनौती देने की कोशिश कर रहा है। मतलब मैं जब चाहूँ ताइवान के ऊपर हमला कर सकता हूँ, कौन सा ऐसा देश है जो ताइवान को बचाने के लिए आएगा। हालांकि ये चीन का ओवर कॉन्फिडेंस है, लेकिन अब ताइवान और चीन के बीच विवाद पिछले 60-70 साल से या फिर जब से ताइवान बना है सबसे खराब स्थिति में है। ऐसा लग रहा है कि जंग कभी भी हो सकता है और चीन ताइवान पर कब्जा करने के लिए आदेश कभी भी दे सकता है। हालांकि ताइवान के पास भी अच्छा खासा आर्मी है, लेकिन अगर हम टोटल चीन की स्ट्रेंथ के हिसाब से कंपेयर करेंगे तो ताइवान की आर्मी उतना स्ट्रांग नहीं है और एक लॉन्ग वार के लिए ताइवान को जापान और अमेरिका की मदद चाहिए, नहीं तो ताइवान कुछ दिन तक अच्छा फाइट कर पाएगा और एक ना एक दिन वो चीन के कब्जे में चला जाएगा। हालांकि चीन को भी भारी नुकसान होगा, लेकिन दोस्तों ये एक अलग टॉपिक हो जाएगा। अब मैं मेन मुद्दे पर आता हूँ। देखिए, आज एक रिपोर्ट आया है और वो रिपोर्ट के मुताबिक चीन के जो न्यूक्लियर सबमरीन है वो साउथ चाइना सी में दुर्घटना का शिकार हुए हैं और उस दुर्घटना में वो सबमरीन के अंदर रहने वाले 11 के करीब अमेरिकी सैनिक आहत हुए हैं। हालांकि वो दुर्घटना साउथ चाइना सी में कहाँ हुआ और कैसे हुआ उसके ऊपर कोई भी बड़ा अपडेट नहीं दिया गया है। हालांकि जो न्यूक्लियर सबमरीन दुर्घटना का शिकार हुआ है, इससे पहले एक जानवर के कारण वो सबमरीन को काफ़ी डैमेज हुआ था। आज मैं दोस्तों इसी टॉपिक पर बात करूंगा, जानेंगे क्या इसके पीछे China का हाथ है। इसके साथ साथ अब रिपोर्ट ये आ रहा है, अब अमेरिका भी ताइवान की जो आर्मी है उन्हें ट्रेनिंग दे रहा है ताकि वो कैसे चीन का मुकाबला कर पाए। उस पर भी आखिर में बात करूंगा। जानने के लिए आप आखिर तक ये वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों, ये जो घटना हुआ है ये 2 अक्टूबर को हुआ है। तब अमेरिका का जो न्यूक्लियर पनडुब्बी है यूएसएस कनेक्टिकट, ये चीन के करीब जा रहा था, लेकिन पानी के अंदर एक डूबे हुए चीज़ के साथ ये टकरा गया। इसके बाद वो सबमरीन के अंदर जो 11 के करीब अमेरिकी नौसैनिक थे वो आहत हुए। हालांकि अब बताया जा रहा है उनकी जान को तो कोई बहुत ज़्यादा खतरा नहीं है। इसके साथ साथ जो परमाणु पनडुब्बी के अंदर परमाणु रिएक्टर था वो भी बिल्कुल ठीक है। अब बताया जा रहा है ये जो सबमरीन है उसे सेवेंथ फ्लीट के एक बंदरगाह को भेजा जाएगा और आप सब जानते हैं जो सेवेंथ फ्लीट का हेडक्वार्टर है वो जापान में है और कुछ रिपोर्ट है और वहाँ से इसे गुआम बेस तक भी भेजा जा सकता है ताकि वहाँ पर ये सबमरीन को ठीक किया जाए। और दोस्तों ये शो करता है अब अमेरिका और चीन के बीच विवाद किस तरह से है, नहीं तो कभी भी चीन के इतने करीब अमेरिकी नौसेना का पनडुब्बी गश्त नहीं लगाते हैं। और दोस्तों ये जो यूएसएस कनेक्टिकट है ये सी वोल्फ क्लास की न्यूक्लियर अटैक पनडुब्बी है। ये पनडुब्बी में तकरीबन 101 नौसैनिक तैनात रहते हैं और ये 107 मीटर लंबी है और तकरीबन 7500 टन वजनी ये पनडुब्बी बहुत सारे घातक मिसाइल और टॉर्पीडो से लैस है।
और ये पनडुब्बी में 40 की संख्या में टॉर्पीडो और मिसाइलें होते हैं और ये अमेरिका की न्यूक्लियर पनडुब्बी समुद्र में बारूदी सुरंग को बिछाने में भी माहिर है। अब बड़ा सवाल है तो फिर पानी के अंदर ये सबमरीन किस चीज़ से टकराए? दोस्तों, अब तक अमेरिकी जो सेना है, मीडिया में ये तो रिपोर्ट दे दिया, उनकी पनडुब्बी दुर्घटनाग्रस्त हुई है, लेकिन कैसे हुआ है उसके ऊपर कोई भी खुलासा उन्होंने नहीं किए हैं। कुछ लोगों का मानना है शायद इसके पीछे चीन है, क्योंकि ये चीन के करीब जा रहा था। तो बड़ा सवाल है, अगर ये चीन, इसके पीछे चीन है तो चीन कैसे ये सबमरीन को अटैक किया? क्या चीन कोई अंडर वाटर ड्रोन को भेजा या फिर चीनी जलसीमा के पास कोई नेवल माइंस वगैरह था जिससे टकराकर ये पनडुब्बी दुर्घटनाग्रस्त हुई? दोस्तों, मेरा राय में ये चाइना ने जानबूझकर कोई अटैक तो नहीं किया होगा। हो सकता है चीन के बिछाया हुआ कोई नेवल माइन से ये पनडुब्बी जाकर टकराया हो या फिर ये नेचुरल तरीके से कोई चीज़ से टकराया हो। चीन का इतना भी हिम्मत नहीं है वो अमेरिका के ऊपर अटैक करे डायरेक्टली। अगर ऐसा होता तो अमेरिका जरूर चाइना के ऊपर एक्शन लेता या फिर बयान आता। दोस्तों, वजह चाहे कोई भी हो, ये शो करता है साउथ चाइना सी एरिया में कैसे माहौल तनावपूर्ण है। दोस्तों, अगर हम यूएसएस कनेक्टिकट की बात करें तो ये पनडुब्बी अमेरिकी नौसेना में 11 दिसंबर 1998 को कमीशन हुआ था और 2003 में इसके ऊपर एक पोलर बियर ने हमला कर दिया था। आप तस्वीर में देख पा रहे होंगे। तब सबमरीन बिल्कुल पानी के नीचे था और उसके ऊपर बर्फ़ छाया हुआ था। सिर्फ ऊपर का कुछ हिस्सा बर्फ़ के ऊपर थी और पोलर बियर को कुछ समझ में नहीं आया और और वो सबमरीन पर हमला कर दिया था थोड़ा बहुत। और इससे दोस्तों पनडुब्बी की कुछ हिस्से को काफ़ी नुकसान भी हुआ था। आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हो पोलर बियर कितना खतरनाक और ताकतवर होते हैं। दोस्तों, आखिर में मैं ताइवान के ऊपर आ रहा हूँ। देखिए, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया था, अब ताइवान की आर्मी को अमेरिकी कमांडो ट्रेनिंग दे रहे हैं ताकि वो कैसे ज़रूरत पड़ने पर चीन का मुकाबला कर पाए। हालांकि अब जो रिपोर्ट आया है उस हिसाब से बहुत ज़्यादा अमेरिकी सैनिक ताइवान में नहीं है। हालांकि ये ट्रेनिंग पिछले एक डेढ़ साल से सीक्रेटली चल रहा था, अब मीडिया में वो खुलासा हुआ है, लेकिन नंबर जो है तकरीबन 20-30 अमेरिकी कमांडो जाकर ट्रेनिंग दे रहे हैं। लेकिन कुछ दोस्त ये न्यूज़ को मजाक में उड़ा रहे थे, अमेरिका तो अफगानिस्तान में भी ट्रेनिंग दिया था लेकिन वो सेना तो तालिबान का मुकाबला नहीं कर पाए, तो फिर कैसे ताइवान सेना चीन का मुकाबला करेगा। देखिए, अफगानिस्तान और ताइवान का जो भी कंपैरिजन कर रहे हैं वो महामूर्ख है और उनको जियोपॉलिटिक्स के ऊपर नॉलेज जीरो है। तालिबान या फिर मुजाहिदीन को कौन बनाया था? अमेरिका और वेस्टर्न कंट्री। वो उन्हें अपने ज़रूरत के हिसाब से इस्तेमाल करते हैं और ज़रूरत के हिसाब से वो उन्हें हीरो शो करते हैं तो कभी विलेन। और अफगानिस्तान का अगर आप एग्जाम्पल ले रहे हो तो अफगानिस्तान का जो आर्मी था एक तरीके से घोस्ट आर्मी था। पेपर में तो वो काफ़ी स्ट्रांग थे और नंबर उनका ज़्यादा था, लेकिन ग्राउंड में उनका नंबर काफ़ी कम था। वो एक तरीके से आप बोल सकते हो पैसा कमाने की एक जरिया था ताकि शो करो पेपर में कि बहुत ज़्यादा नंबर है, ट्रेनिंग में बहुत पैसा खर्चा हो रहा है और वो पैसे को आप घोटाला करो।
इसके साथ साथ बड़ा ये था, अफगानिस्तान के अंदर एक जंग चल रहा था, मतलब ये एक तरीके से सिविल वॉर था। तालिबान भी पश्तून ओरिजिन के थे और अफगानिस्तान सेना में भी ज़्यादातर लोग पश्तून ओरिजिन के थे। इसी वजह से जब फाइट करने का टाइम आया वो लोग फाइट ना करके एक साथ मिल गए। और इसके साथ साथ जो स्क्रिप्ट अमेरिका समेत पश्चिमी देश लिखे थे उस हिसाब से तालिबान को उन्हें पावर में लाना था। वो भी एक अलग इशू हो जाएगा अगर मैं इस पर ज़्यादा बात करूं। आपको पहले भी कुछ कुछ मैंने बताया हूँ। अगर हम ताइवान के साथ अगर रिलेट करें, ताइवान में जितने भी लोग हैं वो एक साथ चीन के खिलाफ है। ये ताइवान के अंदर कोई सिविल वॉर नहीं चल रहा है और ताइवान के अंदर जो लोग हैं वो चीन से भाग कर आए हैं। अगर चीन के साथ उन्हें मिलना था तो वो कभी भी चीन छोड़कर ताइवान नहीं आते। तो ताइवान के पास जितने भी आर्मी स्ट्रेंथ है, हाँ चाइना के कंपेयर में 20-25% होगा, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर वो चीन को मुंहतोड़ जवाब दे सकते हैं। चीन को उतना आसान नहीं होगा वो ताइवान को हजम कर ले। चीन को बहुत अपना एनर्जी ताइवान के ऊपर लगाना होगा। मैं आपको और एक आगे जाकर डिटेल्स वीडियो में बताऊंगा चीन और ताइवान के बीच आर्मी को कंपेयर करके। अगर आप कुछ सवाल पूछना चाहते हो इस टॉपिक रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। जब मैं वीडियो बनाऊंगा तो आपको डिटेल्स में बता दूंगा। आज के टॉपिक में बस इतना ही, बहुत छोटा सा वीडियो था। आपको ये टॉपिक कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों रुकता हूँ, बहुत जल्द और एक नया टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।